Hello everyone, this is Pawan Sharma. I welcome you all to my channel. और गाइस, इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Intraday Stocks के बारे में जो रहेंगे twenty fourth of December and the day would be Thursday, और ये हमारा वीकली एक्सपायरी का दिन भी होगा Nifty और BankNifty के लिए। आपको मैं हर रोज रिमाइंड कराता हूं कि पेशेंस बहुत जरूरी है। छोटे छोटे ट्रेड्स के पीछे भागना बंद कीजिए, थोड़ा थोड़ा एक्यूमुलेट करना बंद कीजिए। ये नहीं कहता कि छोटे प्रॉफिट बुक नहीं करने, छोटे प्रॉफिट बुक करने हैं। अगर आपका ट्रेड आपको अलाउ करता है कि बड़ा प्रॉफिट नहीं बुक कर पा रहे तो छोटा बुक करके निकलिए, लेकिन हमेशा टारगेट उस ट्रेड के लिए कीजिए जो आपको बड़ा प्रॉफिट देके जाएगा, और वो पॉसिबल है right weight, right money management और आपके टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर। बात करते हैं डैशबोर्ड के बारे में। आज फिर से कल 138 पॉइंट राइज हुआ था, आज जो है 134 राइज हुआ है। आज का जो रैली है वो था रियलिटी और मीडिया की वजह से। और अगर हम बात करें एफ I D I की तो देखेंगे आज आज डी I ने ज्यादा सेल किया है, एफ I ने कम बाई किया है, फिर भी मार्केट 134 करोड़ 134 पॉइंट जो है ऊपर जाए क्लोज हुआ है। ये एक शॉर्ट कवरिंग का भी जो है वो इंडिकेशन होता है। जनरली क्या होता है, जब मार्केट गिरती है तो शॉर्ट कवरिंग की वजह से मार्केट जो है राइज करती है। अभी भी मेरा जो है सजेशन वही है कि market is not yet in a one direction, ये शॉर्ट कवरिंग हो सकती है, इसलिए थोड़ा सा पेशेंस रखें। बाकी हम जब Nifty के जो है चार्ट लाइंस में बात करेंगे तो मैं आपको जो है थोड़ा सा और समझाऊंगा फॉर your levels also. बात करते हैं मार्केट न्यूज के बारे में। मार्केट न्यूज में एज सच जो है मैं आपसे कहूं कि ज्यादा कुछ नहीं है, क्योंकि जब साल का एंड आ चुका है तो बहुत सारी पॉलिसीज, बहुत सारे डिसीजन जो है वो नेक्स्ट ईयर के लिए पोस्टपोन कर दिए जाते हैं। हालांकि कुछ चीजें होती हैं जो डेली चलती हैं, but nothing which is too important, but let's see what all we have. आज का जो है मार्केट का जो ओवरऑल जो ब्रेथ था, जैसे मैंने कहा शॉर्ट कवरिंग होती है, लेकिन शॉर्ट कवरिंग के साथ में एक पॉइंट आप ऐड कर सकते हैं, वो है आउट ऑफ 50 स्टॉक्स आज 42 जो है वो ग्रीन में रहे हैं। आज रियलिटी और मीडिया ने जो है Nifty को होल्ड करके रखा है। अच्छा, चलिए बात करते हैं कुछ मेजर न्यूज के बारे में। आज टाटा मोटर्स में आपने जो है वो राइज देखा होगा। टाटा मोटर्स ने आज जो है एलसीवी लाइट कमर्शियल व्हीकल आज वो लॉन्च किया है। लाइट कमर्शियल व्हीकल जो है बहुत ज्यादा डिमांड में है आजकल, क्योंकि जो है अर्बन जो आप कह सकते हैं कैपिटल्स होते हैं हमारे, जो अर्बन सिटीज होती हैं, उसमें ज्यादा ट्रैफिक होने की वजह से बड़े व्हीकल्स का जो है अब मूवमेंट कम होता जा रहा है, और हर व्हीकल के पास अप्रोप्रिएट गुड नहीं होता, तो छोटा सामान होता तो छोटा व्हीकल चाहिए होता है। इसी सेक्शन में उन्होंने जो है आज एलसीवी लॉन्च किए हैं, क्योंकि ये एक फास्ट ग्रोइंग सेगमेंट है, उसकी वजह से जो है टाटा मोटर्स ने आज राइज दिखाया है। बात करें रैमको सिस्टम्स की, रैमको सीमेंट नहीं, रैमको सिस्टम्स जो सॉफ्टवेयर कंपनी है, आज उसने एक multi million dollar deal sign की है फॉर्च्यून 500 कंपनी में। अब उसके पास फॉर्च्यून 500 कंपनी में तीन कंपनीज आ गई हैं, मतलब out of those 500 Fortune 500 companies उसके पास तीन क्लाइंट्स हैं और ये उम्मीद जताई जा रही है कि आने वाले क्वार्टर में दो क्लाइंट्स और शायद डील फाइनलाइज कर सकें। आप उनके बारे में अगर बात करते हैं तो सुनने में आया कि 700% जो है जून से लेके दिसंबर जहां हम बात कर रहे हैं 700 की परसेंट की जो ग्रोथ है वो हमें देखने को मिल चुकी है। और बात करें वापस से Nifty मार्केट के बारे में, आज जो है जो स्टीप फॉल था उसके बाद जो राइज हुआ है अभी उस पे जो है कोई क्लैरिटी नहीं आया है। प्लीज ध्यान रखिएगा, आने वाले दिनों में जल्दबाजी बिल्कुल ना करें और ट्रेड को फटाफट लेने की कोशिश ना करें, क्योंकि ये जो है अभी लॉन्ग वीकेंड आने वाला है, कल के बाद जो है फ्राइडे सैटरडे संडे छुट्टी होगा, तो इस लॉन्ग वीकेंड का जो है वेट आप जो है करिएगा। मंडे को थोड़ा सा क्लैरिटी मिलेगा कि आगे क्या हो सकता है। चलिए आगे बात करते हैं। क्वेश्चन ऑफ द डे, कल भी मैंने आपसे बताया था dead cat bounce. Dead cat bounce एक टर्मिनोलॉजी होती है। स्टॉक जब है ना गिरता है, खूब सारी सेलिंग होती है, सेलिंग के बाद जब आप उसको वापस बाय करना शुरू करते हैं अपना प्रॉफिट बुकिंग के लिए, तो मार्केट गिरने के बाद में जंप करती है और जब वो जंप करती है उस टर्मिनोलॉजी को कहा जाता है dead cat bounce in stock market. तो जब भी आप ये टर्मिनोलॉजी सुने कि ये डेड कैट बाउंस है तो समझ जाइएगा कि ये बाइंग सिग्नल नहीं है। बाउंस का मतलब थोड़ा सा गए फिर दोबारा नीचे गिरेगा। तो हो सकता है ये मार्केट जो है अभी जो मार्च देख रहे हैं और जो आ, कल देखा था ये डेड कैट बाउंस का ही एक साइन हो। और अभी तक आप हमारे Telegram Channel का पार्ट नहीं है तो जाकर उसको ज्वाइन कीजिए। हम आपको जो है जेन्युइनली सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं, बिकॉज एक्सपेक्टेशन नहीं होती तो आपका जो है ग्रीड भी नहीं होता। ये सोचेंगे कि आपको जो है लॉस करा के, क्योंकि क्या होता है जब आप किसी सर्विस प्रोवाइडर को चूज करते हैं तो पहले आपको जो है वो लालच देते हैं, उसके बाद आपका लॉस कराते हैं, लॉस करेंगे तो आपसे फिर ज्यादा चार्ज करेंगे, उसके बाद फिर बड़ा लॉस करवाएंगे और फिर आपसे कितना बड़ा चार्ज करेंगे, उसके बाद आपके पास पैसे बचेंगे नहीं, तो फिर आपको छोड़ देते हैं कि चलिए अब आप जाइए, अब हमारा काम आपसे हो गया है। तो जब आप हमें ज्वाइन करते हैं तो हमें आपके लॉस से दुख होता है। क्यों? क्योंकि I am not expecting any kind of monetary benefits from my channel. तो आप प्लीज उसको बेफिक्र होकर ज्वाइन कीजिए। हाँ, ट्रेड्स हमारे भी स्टॉप लॉस होते हैं, मेरे भी होते हैं, तो प्लीज एक्सपेक्टेशन क्लियर कीजिएगा कि 100% इस मार्केट में कुछ नहीं है। तो मेरे पास भी 100% कोई जादू की छड़ी नहीं है, हमारे भी लॉस होते हैं तो आपके भी लॉस होंगे, बट मनी मैनेज ध्यान रखिएगा। बात करें रिकैप के बारे में। रिकैप में आज जो है पहला ट्रेड था हमारा आईसीआईसीआई बैंक। आईसीआईसीआई बैंक में मैं कहूंगा आज कोई ट्रेड नहीं बना, क्योंकि आईसीआईसीआई बैंक में 505 और 495 का हमारे पास होता था। देखिए 495 तो हमारा कभी अचीव हुआ ही नहीं, और 505 भी एक और दो। तो जब भी मैंने आपसे कई बार कहा भी है अगर कोई ट्रेड जो है आज आपको नहीं मिला है और वो रेंज बाउंड रह गया और उसके लेवल आपके जो है प्रीवियस डे के लेवल्स के आसपास हैं, तो आप डेफिनेटली उसको नेक्स्ट डे के लिए भी कैरी कर सकते हैं। अगला है हमारा वोल्टास। वोल्टास में हमारा बाई था 805 का, स्टॉक लगातार राइज किया, फिर एक जो कंसोलिडेट किया यहाँ पे, और उसके बाद जो उसने हमारा 824 जो हमारा सेकंड टारगेट था वो हिट किया, तो वोल्टास में सेकंड टारगेट हमारा हिट हुआ है। बीपीसीएल में, बीपीसीएल में भी हमारा कोई ट्रेड नहीं हुआ है और बीपीसीएल मैंने आपको कल के लिए फिर से जो है पिक कर लिया है, बिकॉज आईसीआईसीआई बैंक मैं चाहता हूं एक आप करें, एक मैं आपको प्रोवाइड करूं, तो बीपीसीएल मैंने आपके लिए जो आज भी जो है रेंज बाउंड रहा, तो कल के लिए मैं वापस से बीपीसीएल आपको प्रोवाइड करूंगा। आईसीआईसीआई बैंक आप जो है ढूंढ सकते हैं। अगला है हमारा पीएफसी का। पीएफसी देखिए यहां से लेके हमारा जो है इसने कंसोलिडेट किया और उसके बाद जो है ऑलमोस्ट 115 को टच किया, विच वाज आवर फर्स्ट और सेकंड टारगेट इन पीएफसी, तो hitting both the targets in PFC. और बात करते हैं कल के स्टॉक्स के बारे में और जानने की कोशिश करते हैं कि उन स्टॉक्स के सिलेक्शन के पीछे क्या रीजन है, क्या लेवल्स हैं और हमें इनको क्यों बाय करना चाहिए। चार्ट ट्रेडिंग की शुरुआत करते हैं Nifty के साथ में। Nifty के लेवल्स को समझाने के लिए मैंने Nifty को आपके 15 मिनट के चार्ट पे आपको दिखा रहा हूं। ये 15 मिनट का चार्ट है। मैं आपको यह दिखाना चाहता हूं कि जब एक स्टॉक फॉल करता है तो हमारे पास में जो है फॉल के बाद में हमारे पास कितने लेवल्स पे जो है स्टॉक राइज कर सकता है। पहला लेवल स्ट्रगल कर रहा था, उसके बाद में सीधा देखिए सेकंड लेवल, थर्ड और फोर्थ लेवल। तो अगर मैं आपसे कल ये कहूं कि जो है कल 13,640 के ऊपर होगा तो ये सर्टेन हो जाएगा कि वापस मार्केट में बुलिश है। 640 के ऊपर क्लोजिंग और थोड़ी देर उस पर ट्रेड करे तब, मतलब ये नहीं कि या तो क्लोजिंग हो और अगले दिन वहां रुके, या अगर आप इंट्राडे की बात करें 640 के ऊपर ट्रेड करें थोड़ी देर 10-15 मिनट और फिर ऊपर जाए, तो हम मानेंगे कि वो मार्केट जो है फॉल के बाद में वापस बुलिश हो गया है। लेकिन अगर आपके लेवल हो गया 13,530, जो थोड़ा सा नीचे है अभी, मैं आप ये नहीं कहूंगा कि इमीडिएटली अचीव हो सकता है, बट ये दो लेवल्स हैं और ये अभी के लिए वैलिड नहीं है, ये जब तक स्टॉक इस रेंज में रहेगा ये तब तक के लिए वैलिड है। तो ये दोनों लेवल्स आपके लिए जो है क्रूशियल होंगे। तो अगर आपको Nifty को ट्रेड करना है तो इन दोनों का ध्यान रखिएगा, और इन दोनों का ध्यान ऐसे रखेंगे कि अगर आपको जो है एक फर्दर पोजीशन लेनी है तो आपको इनको ब्रेक होने के और उसको क्लोजिंग पे देखना पड़ेगा, और अगर आपको इंट्राडे में लेना है तो इन्हीं के आसपास जो है 5 मिनट या दूसरी कैंडल जो मैं कंफर्मेशन कहता हूं उसके बाद आप जो है अपना ट्रेड एंटर कर सकते हैं। जैसे आज मैंने कहा था कि अगर 500 ब्रेक किया तो 550 पे रुक सकता है, अगर नहीं रुका तो 600 का टारगेट जो है वो अपने आप अचीव हो जाएगा। तो आपने नोटिस किया होगा 550, 560, 520, 560, 550 कितना देर वहां जिगजैग रहा, उसके बाद जाके उसने जो है 600 को टच किया था। तो कल भी ऐसा हो सकता है। तो ये लेवल्स थे हमारे Nifty के लिए। बाकी इंट्राडे लेवल्स मैं आपको नीचे प्रोवाइड कर रहा हूं। और वापस से जो है वन आवर चार्ट पे आ जाते हैं। वन आवर चार्ट क्यों? आपने मेरे से पहले भी सवाल किया है, जब मार्केट बहुत ज्यादा वॉलेटाइल होता है ना तो और जब गिर के वापस आता है तो इमीडिएट लेवल्स जो होते हैं वो आपको वन आवर चार्ट पे क्लियर मिले हैं, क्योंकि इंट्राडे लेवल्स में वो शायद आपको करेक्ट जो है पिक्चर ना दे पाए, इसीलिए। और अगर बात करें BankNifty के बारे में तो BankNifty में जो है ऊपर का लेवल तो थर्टी थाउजेंड आ ही गया है, जिसको आप कहेंगे थर्टी थाउजेंड का रेसिस्टेंस रहेगा। ओके, नीचे की तरफ आपको याद है ट्वेंटी नाइन सेवन फिफ्टी का एक लेवल था, जिसने काफी दिनों तक जो है उसी के आसपास हमारा जो है सेवन फिफ्टी से लेके एट हंड्रेड के बीच में ट्रेड बार बार करता रहा था। तो आज वो है सपोर्ट BankNifty का। तो हमारे पास में ये जो टू फिफ्टी पॉइंट्स का जो है वो रेंज जो है वो कल के लिए वैलिड रहेगा। मतलब स्टॉक अगर थर्टी के ऊपर जाता है, वहां रुकता है, तो आप BankNifty को बाय कर सकते हैं, पुट जो कॉल बाय कर सकते हैं। और अगर सेवन फिफ्टी को ब्रेक कर दिया तो आप वहां पे पुट बाय कर पाएंगे। अदरवाइज हो सकता है लॉन्ग वीकेंड की वजह से मार्केट आपको जो है बिना किसी डायरेक्शन के ऐसे ही खत्म करके मैरी क्रिसमस बोल के आपको खत्म कर दें। तो please keep that in mind. बात करें स्टॉक्स के बारे में, जैसे मैंने कहा था स्टॉक में मैं आपको जो है बीपीसीएल प्रोवाइड कर रहा हूं, आप जो है अपना आईसीआईसीआई बैंक को खुद ढूंढ सकते हैं। बीपीसीएल को प्रोवाइड करने का रीजन ये है कि इसने पूरा जो है राउंडिंग बॉटम बनवाया और उसके बाद जो है ना लगातार जो है एक ट्रेंड लाइन पे रेसिस्टेंस फेस कर रहा है। तो कल का अगर मार्केट पॉजिटिव होता है और वो जो 376 या 377 के ऊपर भागता है तो हमें अगला टारगेट जो है आराम से 384 का मिल जाएगा। That is what we are expecting in bank sorry BPCL for tomorrow. अब नीचे की तरफ अगर ये आता है तो नीचे मैं आपसे कहूंगा कि अगर ये जो नीचे का ट्रेंड लाइन ब्रेक होता है जो समवेयर 372 371 के आसपास प्लेस किया गया है, अगर ये ब्रेक होता है तो आप जो है नीचे की तरफ फॉल देखने को मिलेगा। बाकी फिलहाल जो है मार्केट हमारे ग्लोबली ग्रीन है। अब रात में क्या होगा वी नेवर नो, सुबह जो है एशिया मार्केट कैसे ओपन करेंगे वी नेवर नो. अगला स्टॉक है हमारा एसीसी, सेम पैटर्न, देखिए ये होता है ब्रेकआउट पैटर्न। तो अगर आपको जो है ऐसा पैटर्न मिलता है तो आप मान लीजिएगा कि ये जो है हल्का सा भी, अब इसमें क्या होता है पैटर्न्स के साथ में अगर हमारा वो पर्टिकुलर सेक्टर और हमारे मेजर इंडिसेस अगर उसको सपोर्ट करते हैं तो वो पैटर्न जो है वो आपको फ्रूटफुल रिजल्ट देगा और एक इमीडिएट राइज लेके जाएगा। लेकिन अगर किसी वजह से मार्केट सेंटिमेंट्स नेगेटिव हो जाते हैं तभी आप जो उसमें थोड़ा सा गिरावट देखेंगे। तो इसीलिए आप कह सकते हैं कि अगर ये अपर जो है लेवल्स को ब्रेक कर देगा तो बाय होगा, अदरवाइज वो यहीं से गिर के जो है आपको सेलिंग अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करेगा। तो एसीसी में लेवल्स का ध्यान रखिएगा। अगर आपको स्टॉक मार्केट को प्राइमरी सोर्स ऑफ इनकम बनाना है इन फ्यूचर, तो आपको जो है chart trading, proper stock selections, कैसे लेवल्स को आइडेंटिफाई करते हैं और कैसे आपको ये पता करना है कि आज मार्केट में पॉजिटिविटी रहेगी या नेगेटिविटी रहेगी, तो उसके लिए आपके पास में एक प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए। उसके लिए आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं हमारे टेक्निकल ऑनलाइन प्रोग्राम पर, जिसमें आपको ये हर चीज सिखाई जाती है। लेकिन अगर आपके पास में टाइम कम है, आप नहीं चाहते चार्ट ट्रेडिंग करना, तो आप थोड़ी सी नॉलेज के साथ में, मतलब आज मार्केट ऊपर जा सकता है या मार्केट ऊपर नहीं जा सकता, उस बेसिस पे भी आप ट्रेड कर सकते हैं। मार्केट रेंज बाउंड हो तो भी आप पैसा कमा सकते हैं। उसके लिए आपको ऑप्शन स्ट्रैटेजी सीखना पड़ेगा, जो हमारे वीकेंड क्लासेस होते हैं। तो अगर आपको दोनों प्रोग्राम के बारे में ज्यादा जानना है तो आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं nine seven double one four double one double zero seven to know more about our training program. तो चलिए वीडियो, अगला स्टॉक है एचडीएफसी लाइफ। अगर आप एचडीएफसी लाइफ में देखेंगे, ये एंट्री आपका जो है ये पहले सपोर्ट था, उसके बाद गिरा, अब ये वापस से रेसिस्टेंस बन गया। हमारे पास में स्टॉक लगातार इसी रेंज में आकर रुक रहा है। तो अगर मैं कल आपसे ये कहूं कि ये जो है इसी लेवल को, ये जो 652, 655 के आसपास का जो लेवल है, अगर ये ब्रेक हो जाता है, करंट लेवल से ये ब्रेक हो जाता है, तो एक बड़ी मूवमेंट जो है आपको ऊपर देखने को मिलेगी। लेकिन एक कंडीशन ये होती है ऐसे पैटर्न्स में कि आपका इंडेक्स और आपका सेक्टर दोनों सपोर्टिव होना चाहिए, तो बड़ी मूवमेंट आपको निकल के आती है। अदरवाइज जनरली क्या होता है, वो अपने रेसिस्टेंस को बाउंस करके नीचे भी आ सकता है। इसीलिए एचडीएफसी को चूज किया गया है कल के लिए। हमारा लास्ट स्टॉक है McDowell, same cup with handle जैसे हमारा एचडीएफसी लाइफ में था, इसमें भी वही जो है लेवल का आपसे कहूंगा कि अगर ये जो है 568 या 560 जो है 5 के आसपास ब्रेक करता है तो जो है एक बड़ी लेवल देखने को मिलती है। अभी क्लोजिंग 61 का है तो 565 के आसपास जो आपको लेवल मिलेंगे, तो अगर उसको ब्रेक करेगा तो बड़ी राइज मिलेगी। हो सकता है आपको ये जो लेवल्स हैं यहाँ पे 584 या 580 के आसपास जो है कल ही दिखा दे, और अगर इसको जो इंडेक्स और सेक्टर सपोर्ट नहीं करेगा तो आपको फॉल देखने को मिलेगा। तो ये थे कल के लिए स्टॉक्स हमारे। जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ लिंक्स अवेलेबल आपके लिए, आप उनको यूज कर सकते हैं फॉर your benefit. और कोई भी क्वेश्चन हो आप उसको कमेंट बॉक्स में लिख के हमसे पूछ सकते हैं। And guys, uh, disclaimer that all these videos which I create for your for education purposes. If you are taking any trade on my recommendation, do consult with your financial advisor before taking those.